नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला, आप देख रहे हैं Digital Advice। शाम के सात बज चुके हैं और समय हो गया है ccc online test का। तो ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ जाइए। जो लोग जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ccc से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, examination date, admit card, result, certificate, जो भी अपडेट आएगा वो अपडेट आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ Digital Advice बहुत ही जल्द लेटेस्ट कोर्सेज लॉन्च करने वाला है, तो उन कोर्सेज की भी जानकारी आपको मिलती रहेगी। Notesऔर PDf के लिए आप लोग क्या करेंगे, हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेंगे। नाम क्या है, ठीक है, Telegram Channel पर जाइएगा, टेलीग्राम पर, और वहां पर Digital Advice सर्च करिएगा। यहां पर आपको Notesऔर PDf मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं question number first. Data processing का क्या मतलब है? A option arranging data, B option storing data, C option formatting data, D option all of the above. Five second का टाइम रहेगा, आप कमेंट या चैट में राइट आंसर दे सकते हैं। गुड, बहुत बढ़िया। कुछ लोगों का चैट में राइट आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल all of the above right answer होगा। जब भी डेटा प्रोसेसिंग की बात आती है तो उसको डेटा को अरेंज करना, स्टोर करना प्रॉपर तरीके से, फॉर्मेटिंग का मतलब डिजाइनिंग या सजावट करना, ये सभी कुछ मिलके हम लोग कह सकते हैं डेटा प्रोसेसिंग है। तो ये क्या होगा, ऑल ऑफ the above यहां पर राइट आंसर होगा, और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दे दिया था। Very good. Next question number second, microprocessor का आविष्कार टेड हॉफ ने किया। A option true, B option false. Five seconds है। गुड, बहुत बढ़िया। कुछ स्टूडेंट्स का चैट में राइट आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ये ट्रू होगा। ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार टेड हॉफ ने किया था। किसने किया था? टेड हॉफ ने किया था। इसके अलावा इनके तीन और लोग थे। ठीक है, पूरी एक क्या थी, मान के चलिए ग्रुप था जिसमें तीन चार लोग और थे, जिन्होंने सबने मिलके क्या किया था, माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार किया था। लेकिन जो मेन थे वो कौन थे, टेड हॉफ ही थे, इसलिए यहां पर ये क्या होगा, ट्रू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, किसी, किस पीढ़ी में कंप्यूटर नेटवर्क जैसे लैन और वैन का विकास हुआ? A option first generation, B option second generation, C option fourth generation, D option third generation. Five seconds हैं। यहां पे ये पूछना चाह रहा है कि लैन और वैन का विकास कब हुआ, किस पीढ़ी में कंप्यूटर की। गुड, बहुत बढ़िया।
तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ये सी होगा, फोर्थ जनरेशन। ठीक है, फोर्थ जनरेशन में कंप्यूटर नेटवर्क्स का क्या हुआ, विकास हुआ, और लैन वैन क्या हुए, एग्जिस्टिंग आए, पहले नेटवर्क आया, फिर धीरे धीरे करके उसमें क्लासिफिकेशन हुआ, और आज का जो नेटवर्क है वो उसी समय की क्या है, देन है, जो धीरे धीरे विकसित होके आजकल हम लोग यूज कर रहे हैं। Next question number 4, father of super computer कौन है? A option Seymour Cray, B option Charles Babbage, C option J Presper Eckert, D option none of the above. 5 seconds है। और क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा सभी लोग, बिल्कुल थम्स अप कर दो, और लाइक ना करो फिर भी चलेगा, लेकिन प्रिपरेशन करते रहो, सभी लोग प्रॉपर प्रिपरेशन करते रहो। जुलाई में एग्जाम होगा, ये कंफर्म है, ठीक है, 100% नहीं, आप 90% मान के चलो। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा सेम्योर क्रे। ठीक है, father of super computer Seymour Cray, father of computer Charles Babbage, ध्यान रखना, father of super computer Seymour Cray. ठीक है, और यदि सिर्फ फादर ऑफ कंप्यूटर पूछा जाता तो चार्ल्स बेबेज, और father of super computer Seymour Cray, उम्मीद है याद हो गया होगा। Next question number 5, binary number system प्रयोग करने वाले कंप्यूटर को क्या कहते हैं? A option analogue computer, B option hybrid computer, C option digital computer, D option all of the above. 5 seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया। कुछ स्टूडेंट्स का राइट आंसर आ रहा है, कुछ का गलत आ रहा है। भैया ये बात दिमाग में बैठा लो, हरदम ऑल ऑफ द अबव सही हो ऐसा जरूरी नहीं है। यहां पर जो राइट आंसर होगा सी ऑप्शन राइट होगा। ठीक है, बाइनरी नंबर सिस्टम पर जो काम करता है उस कंप्यूटर को digital कंप्यूटर कहते हैं। दूसरे शब्दों में कहें कि बाइनरी नंबर सिस्टम प्रयोग करने वाले कंप्यूटर क्या होते हैं, digital कंप्यूटर होते हैं। ठीक है, जो दोनों यूज करें, ठीक है, जो एक एनालॉग डेटा यूज करते हैं वो एनालॉग कंप्यूटर कहलाते हैं, जो हाइब्रिड और हाइब्रिड क्या है, जो एनालॉग और digital का मिक्सर हो, एनालॉग और digital का मिक्स करने पर जो कंप्यूटर बन जाए उसे हाइब्रिड कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, प्रिंटर को कंप्यूटर से जोड़ने के लिए सीरियल पोर्ट का प्रयोग करते हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, 5 सेकंड्स हैं और दिमाग लगा के आंसर दीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा फॉल्स। ठीक है, प्रिंटर को जोड़ने के लिए कभी भी सीरियल पोर्ट का यूज नहीं होता है, पैरेलल पोर्ट का यूज होता है। यहां पर इन्होंने क्या बोला है, सीरियल पोर्ट है इसलिए ये गलत होगा, ध्यान रखना। प्रिंटर को जोड़ने के लिए पैरेलल पोर्ट का प्रयोग होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, वर्तमान कंप्यूटर किस प्रकार की प्रोसेसिंग का प्रयोग करते हैं? A option serial processing, B option sequential processing, C option parallel processing, D option none of the above. Five seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया। कुछ स्टूडेंट्स का चैट में राइट आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल इसका सी ऑप्शन राइट होगा, पैरेलल प्रोसेसिंग। ठीक है, वर्तमान कंप्यूटर पैरेलल प्रोसेसिंग का प्रयोग करते हैं। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, वर्तमान कंप्यूटर मतलब जो आजकल के लैपटॉप, लैपटॉप हो गए आपके, कंप्यूटर हो गए, टैबलेट हो गए, मोबाइल हो गया, सभी पैरेलल प्रोसेसिंग का प्रयोग करते हैं। Next question number eight, title bar में क्लोज, मिनिमाइज, रिस्टोर डाउन का बटन होता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। इजी क्वेश्चन है, बहुत बार आपके एग्जाम में आ चुका है और बहुत सारे स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है। बिल्कुल ये ट्रू होगा। ठीक है, ये हमारा सबसे ऊपर टाइटल बार होता है और टाइटल बार में राइट हैंड साइड ऊपर की ओर हमारा close, minimise, restore down button होता है। ये बिल्कुल क्या है, सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में कौन सा फंक्शन डेट और टाइम दोनों रिटर्न करेगा? A option time, B option today, C option now, D option weekday. Five seconds हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, दिमाग लगा के आंसर दीजिएगा। तो बिल्कुल यहां पर सी ऑप्शन राइट होगा। ध्यान रखिएगा, नाउ फंक्शन डेट और टाइम दोनों वापस करता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, नाउ फंक्शन डेट और टाइम दोनों वापस करता है, जबकि टुडे फंक्शन सिर्फ और सिर्फ डेट देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, गूगल सिर्फ इंग्लिश में ही सुविधाएं देता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकंड्स है। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल ये होगा फॉल्स। ठीक है, गूगल बहुत सारी लैंग्वेजेस में क्या करता है, सुविधाएं देता है, ये बात ध्यान रखिएगा। Next question number eleven, machine language high level language का उदाहरण है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकंड्स है। और एक पॉइंट बता दूं मैं मशीन लैंग्वेज से रिलेटेड आपको, तब तक मशीन लैंग्वेज को बिना ट्रांसलेट किए कंप्यूटर समझ लेता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, मशीन लैंग्वेज को कंप्यूटर बिना ट्रांसलेट किए हुए क्या करता है, समझ लेता है। ठीक है, और ये यहां पर क्या होगा, फॉल्स होगा। सभी स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दे दिया है। Machine language low level language का उदाहरण है, machine language low level language का उदाहरण है, ना कि हाई लेवल लैंग्वेज का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इंप्रेस में प्रेजेंटेशन में वीडियो इंसर्ट नहीं कर सकते। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकेंड्स है। गुड, बहुत बढ़िया।
तो बिल्कुल ये फॉल्स होगा, इजी क्वेश्चन है, आ भी चुका है, ठीक है। इंप्रेस में हम लोग ऑडियो, वीडियो, इमेज, ठीक है, शेप्स, स्मार्ट शेप, तो ये सब चीजें इंसर्ट कर सकते हैं। इन्होंने बोला इंसर्ट नहीं कर सकते वीडियो, इसलिए ये फॉल्स होगा। Next question number 13, VPN stands for A option virtual public network, B option virtual private network, C option virtual popup network, D option none of the above. 5 seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया। इस क्वेश्चन को भी ट्रिपल सी के एग्जाम में दो चार बार पूछ चुके हैं अभी तक, चार पांच बार तो मान के चलो पूछे ही गया है ये। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा बी होगा। जिन स्टूडेंट्स ने बी ऑप्शन चैट बॉक्स में दिया है तो बिल्कुल उनका सही है। VPN stand for virtual private network, मैं रिपीट कर रहा हूं, VPN stand for virtual private network. Next question number 14, निम्नलिखित में कौन सा प्रोटोकॉल डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में बदलता है या बदलती है? A option TCP, B option IP, C option DNS, D option ARP. Good, बहुत बढ़िया। चैट में कुछ लोगों का राइट आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल राइट आंसर होगा सी डीएनएस, ठीक है। डीएनएस क्या है? वह प्रोटोकॉल है जो डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में क्या करता है, बदलता है। डोमेन नेम को किसको बदलता है? आईपी एड्रेस में बदलता है। Next question number 15, daisy wheel किसका उदाहरण है? A option input device, B option pointing device, C option storage device, D option printer. 5 seconds हैं और ये क्वेश्चन तो किसी से गलती से भी गलत नहीं होना चाहिए। गुड, बहुत बढ़िया। कुछ स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा डी होगा, प्रिंटर, ठीक है। डेजी व्हील प्रिंटर का उदाहरण है, ठीक है। डेजी व्हील प्रिंटर का उदाहरण है और वो भी कैसा प्रिंटर है? इंपैक्ट प्रिंटर है। डेजी व्हील कैसा प्रिंटर है? इंपैक्ट प्रिंटर है, मतलब प्रिंट करने के लिए कागज को टच करता है, इस बात को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में कौन सा ऑपरेशन कंप्यूटर द्वारा नहीं किया जाता है? A option controlling, B option processing, C option input output, D option understanding. 5 seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया। चैट में राइट आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल डी ऑप्शन राइट होगा, अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। कंप्यूटर क्या नहीं करता है? अंडरस्टैंडिंग नहीं करता है। कंट्रोलिंग भी करता है, प्रोसेसिंग भी करता है, इनपुट आउटपुट भी करता है, लेकिन समझता नहीं, अंडरस्टैंडिंग की कैपेबिलिटी कंप्यूटर में नहीं होती है। और सभी स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दे दिया था, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, गूगल मैप गूगल की एक सुविधा है जिसका प्रयोग करके आसानी से ट्रेवल कर सकते हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। 5 सेकंड से बताइएगा राइट आंसर क्या होगा।
गुड, बहुत बढ़िया। कुछ लोगों का चैट में राइट आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ये ट्रू होगा, ठीक है। गूगल मैप गूगल की एक सुविधा है जिसकी मदद से हम आसानी से क्या कर सकते हैं, ट्रबल कर सकते हैं, ठीक है। Next question number 18, Libre Office में ग्राफिक सॉफ्टवेयर कौन सा है? A option Calc, B option Impress, C option Writer, D option Draw. Five seconds हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपका एग्जाम में आ भी चुका है। गुड, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा डी, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा था, वेरी गुड, ऐसे ही प्रिपरेशन करते रहिए। Libre Office में, ठीक है, ड्रॉ क्या है, ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर है, मतलब इसकी मदद से हम लोग कैलेंडर या बहुत सारी चीजें क्या कर सकते हैं, आर्ट रिलेटेड बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, ब्राउजर में डाउनलोड्स की शॉर्टकट की क्या होती है? A option control plus D, B option control plus J, C option control plus M, D option control plus Q. Five seconds है। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ये होगा कंट्रोल प्लस जी हाँ बी होगा, ठीक है, जे। जिन लोगों ने बी ऑप्शन चैट बॉक्स में दिया है, बहुत बढ़िया। डाउनलोड्स की जो शॉर्टकट की होगी कंट्रोल प्लस जे होगी, और जिन लोगों ने ए ऑप्शन दिया है भैया उनका गलत है, उनका क्या है, गलत है। Next question number 20, CMS stands for A option content management system, B option comment management system, C option common management system, D option none of the above. Five seconds हैं। यहाँ पे स्टैंड की स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, चलिए कोई बात नहीं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और जिन लोगों ने लाइक नहीं किया जल्दी से वीडियो को लाइक कर देंगे। साथ ही साथ हमारा संकल्प शिक्षा से बदलाव तक, और यह तभी संभव होगा जब आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। तो सभी लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप प्रयोग करते हैं उसके माध्यम से अधिक से अधिक शेयर करें और कमेंट भी करना है, ठीक है। आपका सजेशन जो भी हो वो आप क्या कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन हो तो उसको भी कमेंट कर सकते हैं। और इसका जो राइट आंसर होगा वो ए होगा, CMS stand for content management system. Clear है? तो ये थे आज के ऑनलाइन टेस्ट के क्वेश्चंस। मिलते हैं कल शाम 7 बजे, रात 8 बजे और रात 9 बजे नए ऑनलाइन टेस्ट में नए क्वेश्चंस के साथ। गुड बाय, प्रिपरेशन करते रहिए।